Hello everyone, welcome to my channel Bhadani food corner. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ गणेश चतुर्थी स्पेशल शाही मोदक की रेसिपी। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए आइए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ कोई भी कटोरी कप वगैरह आप सेट कर ले, उसी से सारी चीज़ों को लेना है। तो यहाँ पे एक कप मैं ली हुई हूँ बेसन, हाफ कप हमें लेना है milk powder, half cup desiccated coconut, half cup घी और वन कप हमें लेना है मिल्क। उसके बाद ये बेसन और घी को रखेंगे साइड में और एक मिक्सर जार ले लेंगे। उसमें डेसिकेटेड कोकोनट, मिल्क पाउडर और मिल्क को डाल करके अच्छे से हमें टर्न कर लेना है। तो ये तीनों चीज़ें इसमें डाल देते हैं और टर्न कर लेंगे। तो ये हमारा जो मिक्सचर है रेडी है। अब इसे रखते हैं साइड में। उसके बाद एक कढ़ाई, फ्राई पैन कुछ भी आप ले लें, उसमें घी डाल देंगे। घी का क्वांटिटी थोड़ा सा आप कम कर सकते हो, बहुत ज़्यादा कम भी नहीं लेना है, बस एक से दो चम्मच आप इसमें से कम कर सकते हो। घी को बस थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। उसके बाद इसमें बेसन डाल देंगे। ऐसे कंटिन्यू चलाते हुए लो फ्लेम में करके हमें भुनना है। इसे तब तक भुनना है जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। और अभी जैसे ड्राई दिख रहा होगा, जैसे जैसे भुनेगा पूरा घी रिलीज कर देता है। बेसन भूनते समय आपको हड़बड़ी नहीं करना है। अगर हड़बड़ी करके तेज़ आंच में भुनेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आएगा मोदक में से। मोदक बनाने समय बस इसी में थोड़ा टाइम लगता है बेसन भूनने में, और बाकी चीज़ों में बस टाइम नहीं लगता, तुरंत हो जाता है। तो देखिए बेसन घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए बेसन जो है पूरी तरह से घी छोड़ दिया और इसका कलर देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से भुन चुका है। हमें इसी तरह से बेसन को भूनना है। इसके बाद यहाँ पे चीनी डाल देंगे हाफ कप। एक कप हमारा बेसन था तो हाफ कप चीनी परफेक्ट होता है। वैसे अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा चीनी ले सकते हो। और यहाँ पे आप पिसा हुआ चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। चीनी डालने के बाद थोड़ी देर चलाएंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे मिल्क और डेसिकेटेड कोकोनट वाला मिश्रण। ऐसे फटाफट से हमें चलाना है। यहाँ पे गैस को कम ही रखें, हाई फ्लेम में नहीं करना है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से मिक्स हो जाता है। इसके बाद इसमें डालेंगे केसर वाला दूध, कुछ केसर के धागे और वन पिंच फूड कलर। केसर फूड कलर को मैं डाल करके इस तरह से रखी हुई थी। वैसे केसर डालना ऑप्शनल है, आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे स्मूथ टेक्सचर आने तक। तो ये देखिए कंटिन्यू चलाते चलाते इस तरह का स्मूथ टेक्सचर आ जाता है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट के अंदर ही इस तरह से ये तैयार हो जाता है। इस तरह से गोला बनाइए, बहुत ही आसानी से बन जाता है, चिपचिपा नहीं लग रहा है, मतलब आपका मोदक बनाने के लिए जो मिश्रण है तैयार है। अब इसे थोड़ी देर और चलाएंगे, हल्का सा ठंडा कर लेंगे और स्टफिंग बना लेते हैं।
तो यहाँ पे लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कट किया हुआ पिस्ता, दो बड़ा चम्मच बादाम बारीक कट करके ही लेना है और दो बड़े चम्मच डालेंगे इसमें काजू। ड्राई फ्रूट्स का क्वांटिटी अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हो। जो ड्राई फ्रूट्स आपको ज़्यादा पसंद हो ज़्यादा ले ले, जो नहीं पसंद आप उसे स्किप भी कर सकते हो। इसके बाद दो बड़ा चम्मच ही इसमें लेंगे डेसिकेटेड कोकोनट। इसके बाद इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से मावा का टेस्ट आ जाता है। अगर आपके पास मावा हो तो ज़रूर डाल लें, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे और ज़्यादा टेस्टी और फ्लेवरफुल बनाने के लिए यहाँ पे लेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर के जगह में आप केसर वाला मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद एक एक दो दो चम्मच इसमें सिर्फ दूध डालना है। बहुत ज़्यादा दूध का इस्तेमाल नहीं करना है और ध्यान रहे एक साथ में दूध हमें नहीं डालना है। एक से दो चम्मच डालेंगे, उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर जितना ज़रूरत हो उसी हिसाब से हमें दूध डालना है। तो ये देखिए हमें इस तरह का मिश्रण तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है, इस तरह से बन जाना चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अगर यहाँ पे आप मावा का इस्तेमाल कर रहे हो तो दूध का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसके बाद इस तरह से छोटे छोटे बॉल बना लेना है। बॉल हमें बड़ा नहीं बनाना है। उसके बाद क्या करना है, कोई सा भी एक मोल्ड ले लें, जो भी मोदक का मोल्ड हो आपके पास उसको ले लें, हल्का सा घी से ग्रीस करें और बेसन वाला मिश्रण इस तरह से अंदर डाल करके बीच में से खाली कर देंगे। ये जो बॉल हमने बनाया है इसका बीच में से इस तरह से डाल देना है और ऊपर से थोड़ा सा और बेसन वाला मिश्रण डाल के अच्छे से प्रेस करेंगे। तो ये हमारा मोदक बन के तैयार है फ्रेंड्स। ये देखिए इसे बनाना बहुत आसान है, आप लोग इसे ज़रूर से ट्राई करें और इसी तरह से सभी मोदक को बना लेंगे। फ्रेंड्स अगर रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तो ये देखिए हमें इसी तरह से सभी को बना लेना है। उसके बाद यहाँ थोड़ा गार्निशिंग करेंगे। तो गार्निशिंग अपने पसंद के अनुसार जैसे भी आपको अच्छा लगता हो वैसे कर सकते हो। यहाँ मैं एक एक पिस्ता लगाई हुई हूँ। उसके बाद थोड़ा सा केसर वाला जो कलर होता है उसका एक एक डॉट दी हुई हूँ। आप इसमें चांदी वर्क भी लगा सकते हो या केसर के स्टेम भी लगा सकते हो, जैसे आपको पसंद हो आप इसे कर सकते हो। तो देखा ना फ्रेंड्स, इस मोदक को बनाना कितना आसान है। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.